सतना के मेहर में ओले किसानों पर मुस्सीबत बनके बरसे हैं असमय बारिस और ओला वरश्ची ने किसानों की फसले पूरी तरह से बरबाद कर दी हैं किसान इस वक्त बहुत परेशान है और सरकार से उचित मुआफ़े दिये जाने की मांग कर रहे हैं मेहर में ओलो और बारिश ने किसान की जान ले लिए हर तरफ पसले बुरी तरह बरबाद हो गई है। बिमा योजना के पहर जो बैंक काटती है उसे उचीद मुआफजा दिया जाना चाहिए। उसमें भेदवाव नहीं किया जाना चाहिए। बैंक को भी इस पर ध्यान देना चाहिए और सरकार को भी। हम सभी की ये जवाबदारी है कि पीडित किसानों को उचीद मुआफजा दिलाया जाए। इस बेल्ट में थोड़ा जादा हुआ है रेल के इस तरफ से जादा है और नुकसान उस तरफ भी हुआ है रोड के साइड में से 50 परसेंट का नुकसान हुआ है। तो चाहते हैं कि उचीद मुआफजा हमको दिलाया जाए। जिससे हम लोग के सीसी से खाद बीज लेते हैं वहां से भी वहारा बीमा का पैसा करता है तो नहीं मिल पाता है। तो चाहते हैं कि साइड मुचित हमको मुआपजा दिलवाए। कारवजे के लगभर पहले तो हलकी बारिस हुई हवा चली उसके बाद थोड़ा बहुत ओला व्रस्थी है। पट्रिकुस पार वाले एरिया में ग्राम महेदर और परसवारा उससे लगा हुआ है। तो उसी में घखेत के जाकर किसानों के साथ मौका देखा जा रहा है। उ इसमें ये बात नहीं आना चाहिए कि पूरे में नुकसान नहीं हुआ या कम में नुकसान हुआ क्योंकि हर किसान अपनी रासी कटवाता है अपने खाते से। तो बैंक को भी इसमें देना पड़ेगा। दूसर सरकार को भी इस पर ध्यान देना पड़ेगा जो खड़ी फसल का नुकसान हुआ है और ओले गिरे हैं प्रते एक किसान की जवाबदारी है और हमारे जो ऐसे लोगों की जवाबदारी है कि मिलके इनको उचित मौबजा दिलाया जाए वो खबरें जो आपके काम की है वो खबरें जो आपके लिए जरूरी है हर आम और खास से चुड़े मसले हर मसले का सटीक विशलेश हम करते हैं सट्यका अनवेशा दखल नियूज आपके हख में आप देख रहे हैं दखल नियूज